दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे एस एस दो सौ दो और एस एस तीन सौ चार के बीच में क्या डिफरेंस होता है, कहाँ कहाँ पर इनका यूज़ किया जाता है और इनकी जो ग्रेडिंग है उसको कैसे टेस्ट किया जाता है। तो सबसे पहले बात करते हैं एस एस का मतलब है Stainlesssteel. ये Stainlesssteel की दो ग्रेड होती हैं। अगर हम बात करें सबसे पहले स्टील के बारे में बात करते हैं, जो स्टील है वह आयरन प्लस कार्बन का एक अलॉय होता है। स्टील मेनली दो टाइप का होता है, प्लेन carbonsteel और alloy steel. Plain carbonsteel की अगर बात करें तीन टाइप का होता है, low carbon steel, medium carbon steel और highcarbonsteel. जो alloysteel है ये दो टाइप का होता है, लो alloysteel और हाई alloysteel. जो Stainlesssteel है वो हाई alloysteel की कैटेगरी में आता है, जिसमें जो मेन अलोइंग एलिमेंट है वो आठ परसेंट से ज़्यादा होता है। अब जो Stainlesssteel है इसकी भी फर्दर कैटेगरीज होती हैं, जैसे ferritic stainless steel, martensitic stainless steel और austenitic stainless steel. S S दो सौ दो और एस एस तीन सौ चार ये ऑस्टेनेटिक Stainlesssteel के अंतर्गत आते हैं। ऑस्टेनेटिक Stainlesssteel में जो क्रोमियम है, क्योंकि Stainlesssteel में जो मेन अलोइंग एलिमेंट होता है वो क्रोमियम होता है, और क्रोमियम ऑस्टेनेटिक Stainlesssteel में सोलह परसेंट से पच्चीस परसेंट के बीच में वेरी करता है। तो बात करते हैं एस एस दो सौ दो और एस एस तीन सौ चार के बारे में। एस एस दो सौ दो की जो कंपोजिशन है इसमें क्रोमियम सोलह परसेंट से सत्रह परसेंट के बीच में होता है। अगर मैंगनीज की बात करें वो साढ़े सात परसेंट से दस परसेंट के बीच में होता है और निकल चार परसेंट से छः परसेंट के बीच में रहता है। और जो एस एस तीन सौ चार है इसमें क्रोमियम की अमाउंट ज़्यादा होती है अट्ठारह परसेंट से बीस परसेंट के बीच में, निकल भी ज़्यादा होता है आठ परसेंट से साढ़े दस परसेंट के बीच में और मैंगनीज होता है दो परसेंट के आसपास। अब बात करते हैं कि कैसे ये दोनों एक दूसरे से अलग होते हैं। जैसा कि हमें पता है जो Stainlesssteel होता है उसमें कोरोजन रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है, बहुत सारी सीवियर कंडीशन के कॉन्टैक्ट में आने पर भी इसमें कोरोजन नहीं लगता। अगर इन दोनों ग्रेड्स की बात करें तो इन दोनों में जो कोरोजन रेजिस्टेंस है वो एस एस तीन सौ चार का ज़्यादा होता है एस एस दो सौ दो के मुकाबले। अब इसमें बात करते हैं कि जो कोरोजन रेजिस्टेंस जो है, अगर हमें हमारा जो कोई भी अगर प्रोडक्ट बनवाना है Stainlesssteel का, अगर उसे हमें एक्सटीरियर आउटसाइड में यूज़ करना है तो एस एस तीन सौ चार को प्रेफर किया जाता है। अगर उसे हमें इंटीरियर में या घर के अंदर या किसी भी आ, कह सकते हैं किसी भी कोई भी अगर जो भी हम स्पेस बना रहे हैं, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर बना रहे हैं, अगर उसके अंदर हमें स्टील की रिक्वायरमेंट है, स्टील की स्टेयर बनवानी है या किचन वगैरह बनवाना है, जहां वो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में नहीं आता, इनसाइड होता है, तो उस केस में एस एस दो सौ दो का इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर कंपोजिशन की बात करें, इसके अतिरिक्त इन दोनों ग्रेड्स में सिलिकॉन, नाइट्रोजन, कार्बन, फास्फोरस और सल्फर की भी कुछ अमाउंट रहती है। अब बात करते हैं कि जो एस एस तीन सौ चार है, इसमें ज़्यादा निकल होता है और निकल ज़्यादा होने की वजह से ये ज़्यादा कोरोजन रेजिस्टेंस हो जाता है। ये इसके कारण ज़्यादा होने के कारण जो रस्ट है वो भी मटेरियल पर नहीं लगती और इसलिए जो एस एस तीन सौ चार है वो एस एस दो सौ दो के मुकाबले बेटर होता है। और जैसा हमने बात की कि इसकी जो कॉस्ट की अगर हम बात कर लेते हैं, जो कॉस्ट होती है एस एस दो ये चीपर होता है, सस्ता होता है, जबकि एस एस तीन सौ चार ये महंगा होता है क्योंकि इसमें निकल की अमाउंट ज़्यादा होती है। उसके बाद बात करते हैं वेल्डेबिलिटी की। जो एस एस दो सौ दो है इसको वेल्ड करना आसान होता है क्योंकि इसमें जो आयरन है वो ज़्यादा अमाउंट में होता है और इसमें हमें प्री हीटिंग या पोस्ट वेल्ड हीटिंग की आवश्यकता नहीं होती और जो ट्रेडिशनल वेल्डिंग मेथड है उससे इसको वेल्ड किया जा सकता है। लेकिन जो वेल्डिंग ज्वाइंट इसमें हम लगाते हैं इस केस में, तो उसमें जो वेल्डिंग ज्वाइंट होता है उस पर कोरोजन लग सकता है, मतलब कि ज़्यादा प्रोन होता है। अगर हम बात करें एस एस तीन सौ चार की, तो इस केस में जो ट्रेडिशनल वेल्डिंग मेथड है उससे वेल्डिंग की जाती है, लेकिन जो वेल्डिंग है वो काफ़ी हार्ड होती है और उस पर कोरोजन लगने के चांसेस बहुत ही कम होते हैं। और यूज़ की हमने बात कर ली, जैसा कि हम बात करें जब हमें इंटीरियर में जो अंदर घरों के अंदर अगर रेलिंग है या घरों के अंदर स्टेयर है, किचन्स हैं, किचन्स की जो कटलरी है, किचन में सिंक है, इवन जो किचन्स भी हैं जहां पर हम रेगुलरली सफाई करते हैं, क्लीनिंग करते हैं, तो उस केस में एस एस दो सौ दो को हम लगा सकते हैं। और जो एस एस तीन सौ चार है इसको जो आउटडोर की जो रेलिंग है, आउटडोर की जो स्टेयर है, विंडो की ग्रिल्स वगैरह हैं, तो एक्सटीरियर में इसका इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि ये ज़्यादा कोरोजन रेजिस्टेंस होता है। अब बात करते हैं टेस्टिंग की, कि क्योंकि ये जो दोनों एस एस दो सौ दो हैं और एस एस तीन सौ चार हैं, ये दिखने में बिल्कुल एक जैसे होते हैं। दोनों की जो शाइनिंग है, जो दोनों का कलर है, एक हिसाब से दोनों का सेम रहता है क्योंकि दोनों ऑस्टेनेटिक stainless Steel हैं। और एक बात और, ये दोनों नॉन मैग्नेटिक होते हैं। अब बात करते हैं कैसे चेक करेंगे कि ये एस एस दो सौ दो है और ये एस एस तीन सौ चार है। तो इसके लिए हमें कुछ टेस्टिंग करने की आवश्यकता है। हम ग्रेड टेस्टर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ग्रेड जो टेस्टर है इसकी एक जो ड्रॉप है उसे हम स्टील पर डाल देंगे। अगर इसका कलर ऑरेंज हो जाता है तो इसका मतलब है ये एस एस दो सौ दो है। अगर स्टील का कलर चेंज नहीं होता तो उसका मतलब होगा कि ये एस एस तीन सौ चार है। इसके अतिरिक्त हम स्पार्क टेस्टर भी कर सकते हैं। स्पार्क टेस्टर का मतलब है कि ग्राइंडिंग कर, जो स्टील है उसको ग्राइंड किया जा सकता है और ग्राइंड करते समय अगर जो स्पार्क जनरेट होगी अगर वो ज़्यादा लंबी बनी है और रेडिश है कलर में तो इसका मतलब कि वो एस एस तीन सौ चार है। क्योंकि जो रेडिश कलर होता है स्पार्क का वो निकल कंटेंट के ज़्यादा होने के कारण होता है और जो मटेरियल की हाई डेंसिटी उसके कारण होता है। अगर स्पार्क छोटी बनी है, येलोइश स्पार्क बनी है, तो इसका मतलब वो एस एस दो सौ दो है। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया Stainlesssteel के जो दो ग्रेड हैं एस एस दो सौ दो और एस एस तीन सौ चार में क्या डिफरेंस होता है, कहाँ उसका यूज़ करते हैं और उसकी जो टेस्टिंग है कैसे की जाती है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद। जल्द ही हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।